Hello guys, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? तो मैं यहाँ इस वीडियो में इस टाइप की sleeves बताऊंगी। इसकी कटिंग एंड स्टिचिंग मैंने इसमें बहुत ही आसान तरीके से बताई है। तो अगर आपको ये बनानी है तो वीडियो बिना स्किप किए फुल वॉच कीजिए, आपको ये बहुत ही आसानी से समझ में आ जाएंगी। और इस sleeves की ये जो फ्रॉक मैंने हाई लो बनाई है, इसकी कटिंग एंड स्टिचिंग की वीडियो मैंने अपलोड कर दी है। अगर आपको वो देखनी है तो इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में मैंने लिंक पिन की हुई है, आप वहां से जाके देख सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पे ज़रूर प्रेस कर लें। तो देखिए यहाँ पे मैंने sleeves की cutting कर ली है।
अब देखिए डिज़ाइन बनाने के लिए इसमें नीचे का जो है ये ट्वेल्व इंचेस है, तो यहाँ पे बुकरम से हमको डिज़ाइन बनानी है। तो ये जब ट्वेल्व इंचेस था तो ये जो बुकरम हमने लिया हुआ है ये भी ट्वेल्व इंचेस ही है। अब इसको भी टू फोल्ड में फोल्ड कर देंगे। उस और ये जो इसकी विड्थ है वो थ्री इंचेस है। आप चाहें तो टू पॉइंट फाइव इंचेस भी ले सकते हैं, टू इंचेस भी ले सकते हैं। अब यहाँ से फोल्ड साइड से आपको इस तरीके से शेप बनाना है, क्योंकि हमको इसी डिज़ाइन की sleeves बनानी है। अब इसको बनाने के बाद इसको कट कर लेंगे। ये ध्यान रखना है, ये फोल्ड साइड में ही हम कट कर रहे हैं। ये देखिए इसको खोलने के बाद ये इस तरीके से इसका लुक आएगा। अब इसके बाद जो हमको फैब्रिक यहाँ पे ये हमने लिया हुआ है, ये बुकरम से चारों साइड में हाफ हाफ इंचेस एक्स्ट्रा ही होना चाहिए। इसको पहले इस फैब्रिक को उल्टा रख देंगे, इसके ऊपर बुकरम रखेंगे। ये देखिए चारों साइड से ये हाफ हाफ इंचेस एक्स्ट्रा है। अगर ये पेस्टिंग वाला है तो इसको चिपका दीजिए। ये मैंने पेस्टिंग वाला नहीं लिया है, तभी इसके ऊपर ये सिलाई कर दी है ताकि ये रुका रहे। ये सिलाई बाद में खोल भी सकते हैं। तो मैंने इसके ऊपर ये सिलाई कर दी है। अब ये दूसरा फैब्रिक हमको उसी साइज़ में ही लेना है। उसके बाद इसको सीधा रखना है और इस इसको फिर यहाँ से उल्टा रखना है। अब ये देखिए ये इसके ऊपर रख दिया है। इसको खोल के मैं दिखा रही हूँ। ये देखिए दोनों सीधे साइड ये एक पास साथ ही रहेंगे। अब इसके बाद यहाँ से हमको सिलाई लगानी है। ये बुकरम के ऊपर नहीं लगानी है, बुकरम के पास पास ही लगानी है। ये देखिए सिलाई लग चुकी है। अब उसके बाद यहाँ पे ये जैसे मैं वीडियो में कट कर रही हूँ, आपको इसी तरीके से कट करना है। अब देखिए कट करने के बाद यहाँ पे आपको छोटे-छोटे कट्स लगा देने हैं। कट्स लगाने के बाद यहाँ पे इसको सीधा कर लेना है। सीधा करने के बाद ये कुछ इस तरीके का इसका लुक आएगा। अब इसके ऊपर हमको एक सिलाई और लगानी है, जैसे मैं वीडियो में बता रही हूँ। ये देखिए सिलाई लग चुकी है। ये बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रहा है। ये बनके रेडी हो चुका है। अब इसमें साइड साइड में जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको कट कर लेंगे।
उसके बाद देखिए यहाँ पे स्लीव लेना है, जो स्लीव है वो हमको सीधा रखना है, उसके ऊपर हमको ये इस तरीके से रख देना है और यहाँ पे एक सिलाई लगा देनी है सीधे। ये देखिए यहाँ पे मैं सिलाई लगा चुकी हूँ। अब इसको जब फोल्ड करेंगे तो ये इस तरीके का लगेगा। अब इसके ऊपर हमको एक सिलाई और लगा देनी है। ये सिलाई भी मैंने लगा दी है। अब देखिए ये जो पहले मैंने सिलाई लगाई हुई थी, आप चाहें तो इसको खोल भी सकते हैं, खोलने की कोई ज़रूरत भी नहीं है, ये वैसे भी अंदर ही रहेगा। ये देखिए दोनों sleeves कंप्लीट हो चुकी हैं।
तो कैसी लगी आपको ये sleeves? I hope आपको बहुत पसंद आई होंगी और आपको समझ में भी आ गई होंगी। और ये जो इसकी फ़्रॉक मैंने बनाई है हाई लो, ये देखिए इसमें sleeves बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रही हैं। अगर आपको ये हाई लो फ्रॉक या फिर ये प्लाजो बनाना है तो इसकी वीडियो की लिंक मैंने इस वीडियो की कमेंट सेक्शन में पिन की हुई है, आप वहाँ से जाके देख सकते हैं।
इस तरह की और वीडियो देखने के लिए like, subscribe and share. Thanks for watching.